नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास पांडे और आप सभी को imperial art में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये है CorelDRAW के लोगो का क्लास और आज के क्लास में हम yoga & Spa का लोगो बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। इस थंबनेल को सेलेक्ट कर साइड कर लेंगे, टूल बार में जाएंगे, इलिप्स टूल को लेंगे, कंट्रोल और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए एक सर्कल का शेप देंगे दोस्तों। इसके आउटलाइन विड्थ को 10 पिक्सल में ले लेंगे। कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे यहाँ लाकर राइट क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। स्मार्ट फिल टूल को लेंगे और इसे फिल कर लेंगे, ये फिल हो गया है। इस शेप को बाहर की ओर निकाल कर राइट क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो गया है। इसके आउटलाइन विड्थ को भी हमें 10 पिक्सल में ले लेना है। एंगल ऑफ रोटेशन 90 डिग्री में लेकर एंटर कर देंगे, ये रोटेट हो जाएगा। कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे यहाँ लाकर राइट क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। इसे सेलेक्ट कर ग्रुप कर लेंगे, इसे सेंटर में प्लेस करेंगे दोस्तों। इसे सेलेक्ट करना है, कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे नीचे की ओर लाएंगे, यहाँ पे प्लेस कर देंगे। ये हो गया है। फर्स्ट वाले सर्कल को सेलेक्ट करेंगे, शेप टूल को लेंगे और ये देखिए पॉइंट हमें मिल जाते हैं। इसे आउटर के साइड से रोटेट करना है और यहाँ पे लाकर प्लेस करेंगे और इसे भी आउटर की ओर से रोटेट कर यहाँ तक लाएंगे। ये देखिए ये हमने ले आया है, ये हो गया है दोस्तों। अब इस शेप को यहाँ लाकर राइट क्लिक कर देना है, डुप्लीकेट हो गया है। मिरर हॉरिजॉन्टली कर देंगे, ये भी हो गया है। अब इस शेप को हमें यहाँ पे ये देखिए क्वाड्रेंट में हमें मिला देना है। ये सेंटर में आ गया है। स्नैप टू ऑब्जेक्ट टिक रहना चाहिए दोस्तों, अदरवाइज, अ, यहाँ पे ये क्वाड्रेंट में नहीं आएगा, तो स्नैप टू ऑब्जेक्ट होना चाहिए टिक। सेकंड वाले सर्कल को हमें ये देखिए ये इस शेप को हमने कर लिया है और इसे देखिए शेप टूल से थोड़ा से ऊपर की ओर ले लेंगे, यहाँ पे इसे अच्छे से सेट कर लें। यहाँ पे ये हमने ले लिया है। इसके आउटलाइन विड्थ को भी हम 10 पिक्सल में ले लिया है हमने और इसे बाहर की ओर निकालेंगे और इसे राइट क्लिक कर डिलीट कर देंगे। ये देखिए शेप जो है हमारा रेडी है। इस शेप को पकड़कर शिफ्ट डाउन कर देंगे, ये नीचे की ओर हो गया है। अब दोस्तों यहाँ एडिट फिल में जाना है और इसे नो फिल कर देंगे। नो फिल कलर जो है हट जाएगा। इसमें भी हमें एडिट फिल में जाकर नो फिल कर देना है।
नो फिल ये हमने कर दिया है, कलर हट गया है। इन सभी को सेलेक्ट कर ग्रुप कर लेंगे और यहाँ पे behind fill scale with object कर लेंगे आउटलाइन पेन में जाकर। और यहाँ पे कलर जो है हमें, ये देखिए दोस्तों, कलर जो है हमने गोल्डन कलर से हमें फिल कर लेना है और इसे ओके कर देंगे। ये शेप जो है हमारा रेडी हो गया है दोस्तों। इसे सेलेक्ट कर ग्रुप कर लेंगे, ग्रुप है ही, इसे साइड कर लेते हैं। बैकग्राउंड जो है दोस्तों मैंने पहले से बना कर रखा है। इस शेप को इस बैकग्राउंड में हमें यहाँ पे सेंटर में ले आना है। यहाँ सेंटर में ले आएंगे। शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। ये ठीक है, ये थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ये शेप रेडी हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों ये था आज का क्लास। पसंद आए तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह के प्रश्न के लिए comment section में ज़रूर लिखें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। हम अगले क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए लोगों के साथ। Thanks for watching.